सर्दी का सीज़न हो दोस्तों और shakkargandi हम ना खाए ऐसा तो हो ही नहीं सकता। तो आज हम cooker में shakkargandi बनाएँगे और ऐसे बनाएँगे, इसका जो स्वाद आएगा वो ऐसा आएगा जैसे बिल्कुल हमने चूल्हे में भून कर खाई है। तो देखिए मैंने छोटी कटोरी नमक ली है और ये जो कटोरी है ये भी मैंने आधा कटोरी ही नमक लिया है। तो बस इतना ही मैंने नमक लिया है और इसको cooker में नीचे डाल देना है। नमक इसलिए डाला है फ्रेंड्स ताकि जो हमारा cooker है एक तो नीचे से जले ना, दूसरा जब नमक गर्म हो जाता है तो हीट अच्छी देता है, तो जो हमारा cooker है वो बिल्कुल तंदूरी भट्टी का काम करेगा। और जो हमारी shakkargandi है उनको हमें फॉइल पेपर से रैप कर देना है। रैप इसलिए किया है ताकि जो नमक का स्वाद है वो shakkargandi में ना आ जाए, shakkargandi हमारी मीठी रहे, नमकीन ना रहे। अब इस तरीके से फ्रेंड्स आप cooker भरकर एक साथ ही shakkargandi उबाल सकते हैं। तो डेढ़ से दो किलो shakkargandi आपकी आराम से उबल जाएगी एक बार में, बाकी तो आपके cooker के साइज पर भी डिपेंड करता है। तो मेरे घर में अभी चार ही shakkargandi थी और मेरा मन था तो मैं इनको ही उबाल रही हूँ। देखिए, और जो cooker का देखिए रबड़ है और सीटी है वो हमें निकाल देनी है, इस बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा, वरना तो फिर जो है cooker में प्रेशर बन जाएगा। तो रबड़ और सीटी ज़रूर याद से निकाल दीजिएगा। फ्लेम को देखिए स्टार्टिंग में मैंने हाई रखा है, इसलिए हाई रखा है ताकि जो नमक है हमारा वो गर्म हो जाए। टाइम नोट कर लिया है मैंने देखिए, और उसके बाद जो है मैं दो से तीन मिनट इसको हाई फ्लेम पर चलाऊंगी ताकि नमक मेरा गर्म हो जाए। उसके बाद फ्लेम को मैं मीडियम या फिर लो रखूँगी और जो बीच-बीच में है दो से तीन मिनट में मैं अपने cooker को इस तरीके से हिलाती रहूँगी ताकि shakkargandi हिलती रहे अंदर से और एक जगह से वो बिल्कुल जले ना और बाकी कच्ची भी ना रहे, अच्छे से मतलब प्रॉपर जो है हमारी shakkargandi भून जाए। देखिए मैंने cooker बीच में खोल करके देखा है और अगर आपको ऐसा लगे shakkargandi हमारी कच्ची है तो आप दोबारा से इसको चला सकते हैं पाँच सात मिनट। और देखिए मैंने हाथ लगा के देखा है तो हमारी shakkargandi बिल्कुल पिलपिली सी लग रही है, दब रही है बिल्कुल हाथ लगाने से, मतलब ये पक गई है। और दूसरा तरीका इस तरीके से आप टूथपिक लगा कर भी देख सकते हैं। तो shakkargandi देखिए फ्रेंड्स मेरी बन गई है, दस बारह मिनट मुझे लगा, मैंने टाइम नोट कर लिया था। और अब इन सबको मैं निकाल दूंगी। ये बिल्कुल गर्म है तो <laughs> चिमटे से इसको निकाल रही हूँ, हाथ लगाया नहीं जा रहा, बहुत गर्म हो गया है cooker. आराम से ध्यान से आप काम कीजिएगा। और देखिए ये जो हमारा नमक है नीचे, इसकी वजह से देखिए मैं आपको दिखाऊंगी cooker हमारा बिल्कुल साफ है, बिल्कुल जला नहीं है। ये देखिए इसलिए हमने नमक का यूज़ किया था। देखिए ऐसे का ऐसा हमारा cooker है। तो अभी जो है मैं आपको छील कर भी दिखा देती हूँ। तो एक बार फ्रेंड्स आप इस तरीके से ज़रूर shakkargandi उबाल करके देखिए। देखिए जब हम पानी डालकर उबालते हैं तो क्या होता है कि shakkargandi का मिठास भी कम हो जाता है और कई बार ओवर कुक हो जाती है, बहुत ज़्यादा गीली हो जाती है, खाने में बिल्कुल मज़ा नहीं आता है। और जब हम लोग बाहर रह रहे हैं, कुछ लोग फ्लैट्स में भी रहते हैं, बाहर रह रहे हैं शहरों में, तो चूल्हे की या फिर ऐसे भट्टी वगैरह की कोई सुविधा घर में होती नहीं है। तो इस तरीके से आप उबाल लीजिए और जो स्वाद आएगा बिल्कुल ऐसा लगेगा आपने जैसे चूल्हे में भून कर ही खाई है। और देखिए छिलका भी जो है हमारी shakkargandi का अच्छे से निकल रहा है, मतलब कि हमारी shakkargandi अच्छे से तैयार हो गई है। तो फ्रेंड इस तरीके से आप ज़रूर shakkargandi उबालिएगा, खाइएगा। और shakkargandi की अगर आप चाहें तो चाट भी बना सकते हैं, लेकिन भाई हम तो ऐसे ही खाते हैं, बस shakkargandi उबालते हैं, छीलते हैं और खा लेते हैं।
तो फ्रेंड्स, आज का छोटा सा वीडियो मेरा यही था। आई होप आपको पसंद आया हो और अगर अच्छा लगा है तो आपको पता ही है क्या करना है। तो फ्रेंड्स, आपसे विनम्र निवेदन है, देखिए अगर वीडियो अच्छे लगते हैं ना तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए करें, शेयर कर दीजिएगा। देखिए बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में, <laughs> वीडियो शूट करना पड़ता है, एडिट करना पड़ता है, वॉइस ओवर देते हैं, फिर जाकर कभी आपके पास होता है, और भी बहुत सारे काम होते हैं, थंबनेल बनाना, टाइटल सोचना। तो अगर किसी का भी आपको वीडियो पसंद आता है तो फ्रेंड्स ज़रूर मैं आपसे यही बोलूँगी, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। और ये देखिए जो नमक है ना, इसे हम दोबारा से रीयूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ठीक है, मिलूँगी एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए।